हमें force applied on a body given है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एक्सेलरेशन। इसकी हमें इक्वेशन लिखनी है। अब यहाँ पे मेरे दो वेरिएबल्स होंगे, एक तो होगा force applied on the body और एक होगा एक्सेलरेशन। यहाँ पे हम फोर्स को मान लेते हैं y, एक्सेलरेशन को x मान लेता हूँ मैं। अब गिवन है फोर्स है मेरा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एक्सेलरेशन। अब क्योंकि फोर्स मेरा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है तो लेफ्ट साइड में एक तो फोर्स आएगा, तो ये आएगा y। डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का मतलब राइट साइड में आएगा एक कांस्टेंट k इंटू एक्सेलरेशन यानी के एक्स। यहाँ पे y मेरा फोर्स है, x मेरी एक्सेलरेशन है और k है यहाँ पे एक कांस्टेंट। तो मेरी इक्वेशन कुछ ऐसे आ गई। अब मुझे इसका ग्राफ बनाना है। ग्राफ बनाने के लिए मुझे यहाँ पे k की वैल्यू पता होनी चाहिए। हम यहाँ k की वैल्यू अज्यूम कर लेते हैं वन, तो मेरा ग्राफ आ जाएगा, इक्वेशन बन जाएगी y इक्वल टू एक्स। अब मैं इसका ग्राफ बनाता हूँ। ग्राफ बनाने के लिए मुझे एटलीस्ट टू सॉल्यूशंस चाहिए इस इक्वेशन के, यानी ऐसी वैल्यूज ऑफ x और y ताकि y इक्वल टू एक्स हो। पहले मैं यहाँ पे x की वैल्यू ज़ीरो पुट करता हूँ, y की वैल्यू निकालता हूँ, तो y आ जाएगा मेरा ज़ीरो, यानी ज़ीरो कॉमा ज़ीरो मेरा एक सोल्यूशन आ गया। ऐसे ही अगर मैं y की वैल्यू ज़ीरो पुट करूँ तो ये आएगा ज़ीरो इक्वल टू एक्स, यानी x की वैल्यू ज़ीरो, यानी यहाँ पे मेरा ज़ीरो कॉमा ज़ीरो दोबारा आ जाएगा सोल्यूशन। इसलिए मैं यहाँ पे x की वैल्यू पुट करता हूँ वन और y की वैल्यू निकालता हूँ, ये आ जाएगा y इक्वल टू वन। तो यहाँ पे सोल्यूशन आ गया हमारा वन कॉमा वन। इसको हम टैबुलर फॉर्मेट में लिखें तो ये कुछ ऐसा आएगा ज़ीरो ज़ीरो वन वन। इसका हम ग्राफ बनाते हैं। ग्राफ हमारा कुछ ऐसा होगा, ये एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस, जहाँ पे इंटरसेक्ट करती है ओरिजिन। इसको मैं बनाता हूँ माइनस वन से लेके सेवन तक, y को बनाता हूँ माइनस थ्री से लेके थ्री तक। अब पहला पॉइंट है ज़ीरो कॉमा ज़ीरो, यानी x की वैल्यू ज़ीरो, y की वैल्यू ज़ीरो, ये वाला पॉइंट होगा। अगला पॉइंट है x की वैल्यू वन, y की value one, one comma one मेरा यहाँ पे ये वाला पॉइंट होगा। इन दोनों को ज्वाइन कर दें तो मेरी यहाँ पे लाइन की इक्वेशन कुछ ऐसे आती है y इक्वल टू एक्स की।